नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर देखिए निफ्टी अभी एक सौ छिहत्तर पॉइंट बढ़त के साथ क्लोजिंग दिया है आज, और banknifty ने दिया है 705 पॉइंट बढ़त के साथ। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपनी पोर्टफोलियो में और देखने की कोशिश करते हैं कि मेरी पोर्टफोलियो में अभी कितने शेयर हैं, कितना मेरा इन्वेस्टमेंट है, कितने का भी मेरा प्रॉफिट चल रहा है। ठीक है, तो चलिए हम लोग चलते हैं अपनी होल्डिंग्स में, और यहाँ पर देखिए मैं अपनी होल्डिंग्स में आ चुका हूँ और यहाँ पर जो मेरी टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं two forty six, two lakh forty six thousand seven hundred sixty nine के आसपास का मेरा यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है और करंट वैल्यू है इसका two lakh fifty nine thousand four hundred sixty one के रुपीज़ आसपास। और यहाँ पर जो मुझे प्रॉफिट जनरेट हो रहा है बारह हज़ार छः सौ इक्यानवे रुपये का मुझे यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। अगर हम लोग परसेंटेज में देखते हैं तो पाँच परसेंट से ऊपर का मेरा यहाँ पर बढ़त हमें देखने को मिल रहा है। तो चलिए हम लोग शेयर के बारे में बात करते हैं कि किस शेयर में मेरा कितना इन्वेस्टमेंट है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एच डी एफ सी की। तो एच डी एफ सी में मेरा लगभग इक्कीस हज़ार आठ सौ चौबीस रुपये के आसपास का इन्वेस्ट अमाउंट है और यहाँ पर जो मुझे प्रॉफिट जनरेट हो रहा है वो हो रहा है छः सौ छियालीस रुपये का। उसके बाद H D F C bank है जिसमें मेरा इन्वेस्ट है अमाउंट बाईस हज़ार नौ सौ अठहत्तर रुपये और इसमें जो मुझे प्रॉफिट जनरेट हो रहा है लगभग परसेंटेज में अगर हम लोग देखते हैं तो दस परसेंट और रुपए में देखते हैं तो दो हज़ार तीन सौ बत्तीस रुपये के आसपास का मुझे इसमें प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। उसके बाद हिंदुस्तान यूनिलीवर है, इसमें मेरा बीस हज़ार आठ सौ तीस रुपये के आसपास इन्वेस्ट अमाउंट है और इसमें जो मुझे प्रॉफिट जनरेट हो रहा है तीन सौ उनसठ रुपये का। आप लोग यहाँ पर अमाउंट मेरा जो इन्वेस्टेड है उस पर ध्यान दीजिए कि मैंने सेम अमाउंट इन्वेस्ट किया है, ऐसा नहीं कि किसी में दस हज़ार किया है और किसी में पचास हज़ार किया है। जो इन्वेस्ट हमारा अमाउंट है वो बिल्कुल सेम है ताकि हमें प्रॉफिट हो। कोई भी शेयर प्रॉफिट भी दे ज़्यादा तो हमें उसमें ज़्यादा प्रॉफिट हो और लॉस दे तो लॉस भी कम हो। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आई सी आई सी आई बैंक है, इसमें मेरा अमाउंट जो इन्वेस्ट है वो बीस हज़ार सात सौ पचहत्तर रुपये और इसमें मुझे लगभग सत्रह सौ सत्तर रुपये के आसपास का प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। उसके बाद इन्फोसिस है, इन्फोसिस में यहाँ पर मेरा बीस हज़ार दो सौ छब्बीस रुपये इन्वेस्ट अमाउंट है और इसमें मुझे तीन सौ बासठ रुपये के आसपास का प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। उसके बाद आईटीसी है, आईटीसी अभी जस्ट मैंने दो दिन पहले ही लिया, इसमें मैंने बीस हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये इन्वेस्ट किया हूँ और उस हिसाब से मुझे यहाँ पर लगभग बारह सौ छाछठ रुपये का प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। और उसके बाद है कोटक महिंद्रा बैंक। कोटक महिंद्रा बैंक में मेरा बाईस हज़ार दो सौ छप्पन रुपये इन्वेस्ट है और इसमें मुझे लगभग उन्नीस सौ छप्पन रुपये के आसपास का प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। परसेंटेज में अगर हम लोग देखते हैं तो आठ परसेंट से ऊपर का मुझे यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। ठीक है, उसके बाद एल एन टी है, इसको मैंने परसों लिया था जस्ट दो दिन पहले ही और ये भी मेरा लगभग आठ सौ ग्यारह रुपये प्रॉफिट में चल रहा है और इसमें मेरा इन्वेस्टेड अमाउंट है बीस हज़ार छः सौ साठ रुपये। उसके बाद मोतीलाल ओसवाल का एन हंड्रेड है मेरे पास, बीस हज़ार चार सौ अंठावन रुपये इसमें इन्वेस्ट मेरे, और इसमें मुझे forty seven point forty seven percent का लॉस हो रहा है। रुपये में अगर हम लोग देखते हैं तो नाइन्टी फाइव रुपीज़ के आसपास का मुझे इसमें लॉस हो रहा है। अगर रिलायंस में हम लोग देखते हैं तो बाईस हज़ार दो सौ पचास रुपये मेरा इन्वेस्ट है और प्रॉफिट की बात करते हैं तो इक्कीस परसेंट का मुझे प्रॉफिट हो रहा है रिलायंस में। और रुपए में देखते हैं तो फोर सेवन फोर एट लगभग चार हज़ार सात सौ अड़तालीस रुपये के आसपास का मुझे इसमें प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। उसके बाद टी सी एस है, टी सी एस में मेरे तैंतीस हज़ार नौ सौ इन्वेस्ट है। अभी मैंने बीस बीस हज़ार सब में इन्वेस्ट किया, अब टी सी एस में मैंने दस हज़ार और इन्वेस्ट किया। तो अभी अगला मेरा वीडियो आएगा तो सभी में तीस तीस हज़ार रुपये अमाउंट इन्वेस्ट देखने को मिलेंगे आपको। इसमें मुझे चौदह सौ छाछठ रुपये के आसपास का लॉस जनरेट हो रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपका प्रॉफिट जो होगा, कोई अगर टू हंड्रेड परसेंट का रिटर्न देता है तो उसमें आपको अच्छा खासा अमाउंट देखने को मिलेगा, कोई थोड़ा बहुत लॉस भी करेगा तो आपको लॉस कम देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मेरे जो निफ्टी फिफ्टी के टॉप टेन स्टॉक हैं, सिर्फ मैंने उन्हें में इन्वेस्ट किया हुआ है, ठीक है। बाकी कोई भी छोटे मोटे शेयर नहीं है। तो ये शेयर सबसे लास्ट में गिरेंगे और जब मार्केट बढ़ेगी तो सबसे पहले यही शेयर ऊपर जाएंगे, क्योंकि सबसे बड़े यही शेयर हैं भारत के दस, ठीक है। तो इस हिसाब से ऐसे ही शेयर में आप लोग भी इन्वेस्ट करिए, काफ़ी अच्छा रहेगा, आपको लॉस कम देखने को मिलेगा बिल्कुल, ठीक है। Thank you.